छात्रों नमस्ते। कक्षा सात, विषय हिंदी। पाठ चार के बागे, बारे में आगे चर्चा कर ली थी। पांचवा काव्य है हिंद देश के निवासी। हिंद यानी कि भारत देश देश में रहने वाले सब लोगों की बात इस इस काव्य में बहुत अच्छी तरह से की गई है। हिंदी, हिंद देश में रहने वाले लोगों अलग अलग रहते हैं, उसकी जाति में अलग अलग है, बोली भी अलग अलग है अलग अलग धर्मों के लोग रहते हैं, उसकी वो सब मिलजुल कर रहते हैं। उसकी बात इस काव्य में बहुत अच्छी तरह से की गई है। विविधता में एकता हमारे देश की विशेषता है। विविधता यानी कि विविधता तो सब में होती है और उसमें एकता रखनी ये हमारे देश की बहुत विशेषता है। साथ ही विकास और शक्ति की परिचारिका है। साथ में सब मिलजुल कर रहते हैं और विकास भी अच्छा अच्छा करते हैं। इसकी एवं एक दूसरे के पूरक है। मानवीय एवं प्राकृतिक विविधता होने पर भी उसमें अभिन्न एक सूत्रता है। मानवीय मनुष्य में और प्राकृतिक तत्व भी अलग अलग है, उसमें विविधता है, लेकिन दोनों उसमें अभिन्न अंग है, लेकिन एक दूसरे से पूरक बनते हैं और एक सूत्रता में बंधे हुए हैं। विभिन्न दृष्टांतों द्वारा इस काव्य में भारत की भव्यता एवं दिव्यता का गान इस काव्य में बहुत अच्छी तरह से किया गया है। इस काव्य का में शब्दार्थ देखते हैं, ध्यान से समझिए। कूक यानी कि कोयल की आवाज, पपिया यानी कि एक पपिया नाम का एक पक्षी का नाम है, टेर यानी पपिये की पुकार, तराना यानी कि गीत, अलग अलग प्रकार के गीत होते हैं ना, तो उसको हम तराना कहते हैं, गीत गाते भी हुए। पंथ यानी कि रास्ता, निराला यानी कि अनूठा, अलग ही प्रकार का, मंजिल यानी कि ध्येय, लक्ष्य। ये शब्दार्थ सब देख लिए। अब हम इस काव्य का मैं गान करती हूँ। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है, बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारे प्यारे फूल गुंथे माला में एक है, कोयल की कूक न्यारी पपिए की टेर पारी, गा रही तराना बुलबुल राग मगर एक है।
गंगा यमुना ब्रह्मपुत्रा कृष्णा कावेरी, जाके मिल गई सागर में हुई सब एक है। धर्म है अनेक जिनका सार वही है, पंथ है निराले सबकी मंजिल तो एक है। इस काव्य का मैंने गान सही तरह से कर लिया। छात्रों, आप सबने ध्यान से सुना ही होगा। अब हम मैं इस काव्य का भावार्थ की चर्चा करती हूँ, ध्यान से सुनिए। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है। हिंद देश में रहने, हिंद देश, हिंदुस्तान देश, भारत देश, देश निवासी, निवासी એટલે उसमें रहने वाले सभी जन यानी कि व्यक्ति एक है। रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक हो, हिंदुस्तान देश में रहने वाले सभी जन सभी व्यक्ति एक ही है। उसका रंग रंग अलग अलग ही होता है, रूप रूप भी अलग अलग है, और वेश वेश यानी कि पहनाव, उसका पहने हुए कप, कप, कपड़े, भाषा भी अलग अलग है, चाहे अनेक हो भाषा भी अलग अलग ही है, लेकिन हम सब मिलजुल कर रहते हैं और हमारे देश की रक्षा करते हैं और कोई वाद विवाद नहीं करते हैं। अलग अलग भाषा भले ही हो, परंतु एकता में हम सब अंतर नहीं हमारे देश में नहीं पड़ता है। बेला गुलाब जूही चंपा चमेली, प्यारे प्यारे फूल गुंथे माला में एक है। बेला यानी कि मोगरा, गुलाब का फूल होता है, जूही चंपा चमेली आदि आदि फूल अलग अलग ही होते हैं, परंतु ये सारे प्यारे प्यारे फूल धागा एक ही धागा यानी कि एक ही दोरे में गुंथे तो उसमें से एक ही बहुत अच्छी माला बनती है। तो इस तरह अलग अलग होकर भी सारे भारतवासी एक ही रहते हैं। वे सब फूलों में एक ही धागा में हम गुंथे तो फूलों की माला एक ही बनती है। इस तरह इस भारत में रहने वाले अलग अलग भारतवासी एक ही है। कोयल की कूक न्यारी, पपिये की टेर प्यारी, गा रही है तराना बुलबुल राग मगर एक है। कोयल की बोली अलग निरालापन, कोयल की बोली अलग ही प्रकार की होती है। पपिये की टेर पारी, पपिये की बोली में भी अपनी मिठास है। और गा रही है तराना बुलबुल, बुलबुल गीत गा रही है। तराना यानी बुलबुल का गाने का ढंग भी अलग है। राग मगर एक है, मगर એટલે परंतु राग लेकिन एक ही है।
कोयल की कूक न्यारी, पपिए की टेर पारी, गा रही है तराना बुलबुल राग मगर एक है। यह सब पक्षी गाने में भले ही अलग अलग प्रकार की हो, लेकिन उनका राग एक ही है। इस तरह हम अलग अलग बोली और अलग अलग भाषा में बोलने वाले भारतवासियों में की आवाज भी एक है। इस सब पक्षियों की भाषा भी अलग अलग है और उस ये सब पक्षियों सॉरी इस सब पक्षियों का राग भी अलग अलग है, लेकिन सब साथ में गाते एक जैसे ही लगता है। इस तरह हमारे भारत देश में रहने वाले सभी की बोली और भाषा बोलने में सब भारतवासी की एक जैसी ही आवाज आती है। गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्रा, कृष्णा, कावेरी। गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्रा, कृष्णा या कावेरी सब नदी के नाम अलग अलग है, सब नदी के पानी भी अलग अलग है, लेकिन जाके मिल गई सागर में हुई सब एक। जब वह सागर में मिल जाती है तब उसी उसी का पानी हम नहीं देख सकते, क्योंकि सागर में मिल जाने कर सब नदी एक ही हो जाती है। सागर में मिल जाने से हमें गंगा का पानी कहो है, ब्रह्मपुत्रा का पानी वह नहीं दिखाई देती। सब नदी का पानी सागर में मिल जाती है और एक हो जाता। इस तरह देश प्रेम में सभी भारतवासियों को एक ही बनकर रहना चाहिए। वह सब नदियों सागर में मिलकर एक ही हो जाती है ना। इस तरह हमें भी भारत में रहने वाले सभी लोगों को, भारतवासियों को एक बनना चाहिए। धर्म है अनेक, जिनका सार वही है। धर्म अलग अलग ही है, धर्म अनेक है। हमारे देश में अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं, जैसे हिंदू धर्म, जैन धर्म, मुसलमान धर्म, सब अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं, जिनका सार वही है। सार यानी कि तत्व, सार यानी कि तत्व वही है। पंथ है निराले, पंथ यानी कि रास्ता, निराले यानी कि भिन्न भिन्न, सबकी मंजिल, मंजिल यानी कि दे तो एक ही है। धर्म अनेक अनेक है, उनका सार तत्व भी, उनकी शिक्षा भी एक ही है। सभी संप्रदाय अलग अलग है, लेकिन उसका ध्येय भी एक है, मनुष्य को उन्नत बनाना। और उसी तरह सभी भारतवासियों का लक्ष्य भी एक ही होना चाहिए। सभी भारतवासियों का लक्ष्य एक ही हो, होगा तो ही हम इस देश को उन्नति, हम देश की रक्षा करेंगे और देश में उन्नति, देश का विकास करेंगे। इस काव्य में सब लोग को मिलजुल कर रहना, जब फूलों एक ही धागा में गुंथे जाते हैं तो फूल की माला एक ही बन जाती है, और कोयल, पपिया या बुलबुल के राग भी एक ही जैसा लगता है। सब नदी के पानी अलग अलग है, लेकिन सागर में मिल जाती है तो पानी एक ही हो जाता है। इस तरह हम भारत देश में रहने वाले सभी लोगों अलग अलग है, लेकिन एकता में अंतर नहीं पड़ना चाहिए, एकता एकता में अंतर नहीं रखना चाहिए। सभी भारतवासियों को एक ही होना चाहिए, ऐसा इस काव्य में बहुत अच्छी तरह से दिया गया है।